दिवाली के उपाय ये नौ चीजें चमका सकती हैं आपका लक। धनतेरस व दीपावली पर कुछ वस्तुओं को घर में रखा जाए तो मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और किसी की भी किस्मत चमका सकती है। वन। मां लक्ष्मी की चरण पादुकाएं। धनतेरस या दीपावली के दिन मां लक्ष्मी की चांदी से निर्मित चरण पादुकाएं धन स्थान पर इस प्रकार रखें कि इसकी दिशा धन स्थान की ओर जाती हुई रहे। इसका अर्थ है लक्ष्मी सदैव आपके धन स्थान में ही निवास करे। यह बहुत ही खास और अचूक उपाय है। टू। श्रीयंत्र। यंत्र शास्त्र में श्रीयंत्र की विशेष महिमा बताई गई है। इसे यंत्रराज की उपाधि दी गई है। इस यंत्र को धन वृद्धि, धन प्राप्ति, कर्ज से संबंधित धन पाने के लिए, लोन इत्यादि प्राप्त होने के लिए तथा लॉटरी, सट्टा आदि द्वारा धन पाने के लिए उपयोग में लाया जाता है। धनतेरस या दीपावली के दिन इसकी स्थापना घर के पूजन कक्ष में करनी चाहिए। थ्री। कुबेर प्रतिमा। भगवान कुबेर यक्ष व गंधर्वों के स्वामी हैं। यही समस्त संसार के धन की रक्षा करते हैं। धनतेरस या दीपावली के दिन इनकी प्रतिमा घर की उत्तर दिशा में रखें। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि जहां इनकी प्रतिमा रखी वहां की साफ सफाई रोज की जाए। ऋतुमती होने पर महिलाएं कुबेर देव की प्रतिमा को हाथ न लगाएं। फोर। दक्षिणावर्ती शंख। तंत्र मंत्र में दक्षिणावर्ती शंख का विशेष महत्व है। धनतेरस या दीपावली के दिन इसे घर के पूजा स्थान या तिजोरी में रखने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है। दक्षिणावर्ती शंख से भगवान विष्णु का अभिषेक करने से सभी प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं और साधक को कभी किसी वस्तु की कमी नहीं होती। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का ये बहुत ही खास उपाय है। फाइव। मोती शंख। मोती शंख एक बहुत ही दुर्लभ प्रजाति का शंख माना जाता है। तंत्र शास्त्र के अनुसार यह शंख बहुत ही चमत्कारी होता है। यह दिखने में बहुत ही सुंदर होता है। इसे घर में रखने से धन संपत्ति बढ़ने लगती है और परिवार वालों के बीच सामंजस्य बना रहता है। धनतेरस या दीपावली के दिन इसे अपनी तिजोरी में रखें।
सिक्स पारद लक्ष्मी प्रतिमा। तंत्र शास्त्र में पारद से निर्मित देव प्रतिमाओं को बहुत ही विशेष माना गया है। घर में पारद से निर्मित लक्ष्मी प्रतिमा रखने से बहुत लाभ होता है। धनतेरस या दीपावली के दिन इस प्रतिमा की स्थापना घर के पूजन स्थान पर करें और इसकी पूजा करनी चाहिए। पारद लक्ष्मी प्रतिमा के पूजन से घर को बुरी नजर नहीं लगती। यदि घर में कोई नकारात्मक शक्ति हो तो वह भी स्वयं ही चली जाती है। सेवन कौड़ी ये समुद्र से निकलती है। दिखने में यह बहुत साधारण होती है, लेकिन इसका प्रभाव बहुत अधिक होता है। लक्ष्मी जी समुद्र से उत्पन्न हुई हैं और कौड़ियाँ भी समुद्र से निकलती हैं, इसलिए इसमें धन को अपनी ओर आकर्षित करने का प्राकृतिक गुण होता है। धनतेरस या दीपावली के दिन इसे धन स्थान पर रखना शुभ होता है। आठ कमल गट्टा। कमल गट्टा कमल से निकलने वाला एक प्रकार का बीज है। चूंकि मां लक्ष्मी कमल पर ही विराजमान होती है, इसलिए इस बीज को बहुत ही चमत्कारी माना जाता है। धनतेरस या दीपावली के दिन इसे घर के पूजन स्थान पर रखने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। नैन लघु नारियल। ये नारियल आम नारियल से थोड़ा छोटा होता है। तंत्र मंत्र में इसका खास महत्व है। नारियल को श्रीफल भी कहते हैं, यानी देवी लक्ष्मी का फल। धनतेरस या दीपावली के दिन इसकी विधि विधान से पूजा कर लाल कपड़े में बांधकर ऐसे स्थान पर रखना चाहिए जहां किसी की नजर इस पर ना पड़े। इस उपाय से मां लक्ष्मी अति प्रसन्न होती है।